शिंदे को पता ही नहीं है कि उसका पत्ता कट जाएगा और देवेंद्र फडणवीस सीएम बन जाएंगे, और इसीलिए वो खूब खुश खुशी मना रहे हैं, मजे लूट रहे हैं। वो कह रहे थे कि एक भोपू आज जो है अंदर चला गया, एक भोपू बाहर है। आज आप भले इसका मजाक उड़ा रहे हैं, लेकिन कल उनकी सरकार, इसीलिए आप बिल्कुल अपने शुरुआत में कहा, उद्धव ठाकरे ने कहा कि आज मेरे तेरा वक्त।
नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। और प्रोग्राम की शुरुआत हम करेंगे महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में सरकार बदल गई, मुख्यमंत्री बदल गए, लेकिन सियासी हलचलें जो हैं वो थमने का नाम नहीं ले रही। यहाँ पर हम देख रहे हैं लगातार शिवसेना जो है वो शिंदे सरकार पर हमलावर थी, बीजेपी पर हमलावर थी। एकनाथ शिंदे के खिलाफ बोलना, बीजेपी के खिलाफ बोलना, वो संजय राउत को भारी पड़ गया। संजय राउत की गिरफ्तारी के बाद अब ये देखा जा रहा है कि उद्धव ठाकरे एक्शन मोड में आ गए हैं। उद्धव ठाकरे ने हाल ही में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उद्धव ठाकरे ने कहा कि बीजेपी ज़्यादा उड़ने की कोशिश ना करे। उन्होंने कहा हर अंधेरी रात के बाद एक नई सुबह की शुरुआत जरूर होती है और जब उनका वक्त आएगा तो बीजेपी ये बात समझ ले कि इससे ज़्यादा परेशानी उन्हें झेलनी पड़ेगी। और सीधे तौर पर एकनाथ शिंदे के खिलाफ भी उद्धव ठाकरे ने मोर्चा खोल दिया है। यही तमाम विषय हमारे जिन पर आज हम बात करेंगे। हमारे खास सहयोगी मौजूद हैं आशिफ, और आशिफ बहुत बहुत स्वागत है आपका इस प्रोग्राम में। आशिफ, सबसे पहला सवाल, महाराष्ट्र में हम देख रहे हैं जिस तरह से शिवसेना ने एकनाथ शिंदे के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है, उद्धव ठाकरे की बीजेपी को खुली धमकी, क्या लग रहा है शिवसेना तैयारी कर रही है महाराष्ट्र में एक बार फिर सरकार बनाने की?
बिल्कुल, शुक्रिया राहुल। देखिए बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, जिस तरीके से शिवसेना को बनाकर उद्धव ठाकरे ने रखा था, संजय राउत ने रखा था, और उसको तोड़ने के लिए उन्होंने एक ऐसे मुर्गे को पकड़ा जो मुर्गा बिक सकता था, और वो मुर्गा पकड़ाया कौन? वो था एकनाथ शिंदे। एकनाथ शिंदे चालीस विधायकों के साथ वहाँ चले गए और उन्होंने देखा, देखिए बीजेपी को ये चीज़ पता था कि वो जो है कांग्रेस को तोड़ नहीं सकती है, एनसीपी को तोड़ नहीं सकती है, शरद पवार से वो मुँह नहीं लगा सकते, अजीत पवार को उन्होंने ठगने की कोशिश की, लेकिन कुछ घंटों के लिए जो है देवेंद्र फडणवीस की सरकार बनी, लेकिन उसका फिर से जो वो वापस आ गए। तो वाकई में आप सही कह रहे हैं कि आज जो इतना जो ड्रामा ईडी का हम सबको देखने को मिल रहा है, जिस तरीके से उन्हें गिरफ्तार किया गया, पूरा दिन जो है उनसे पूछताछ की गई, रातों रात जो है उनसे बातचीत होती रही, इससे साफ पता है कि बीजेपी की मंशा यही है कि सिर्फ और सिर्फ शिवसेना को तोड़ दी जाए, शिवसेना को बर्बाद कर दी जाए, और ताकि वो खुल कर राज करेंगे। क्योंकि देखिए चुनाव में अब ज़्यादा दिन बचे नहीं हैं, और चुनाव को दरअसल जो है ताकि शिवसेना फिर से अपनी ताकत ना बना सके, क्योंकि जिस तरीके से सरकार गिरी है तो उद्धव ठाकरे, संजय राउत पूरा उसका बदला लेने के लिए तैयार ही थे।
आदित्य ठाकरे, ये तमाम लोग। लेकिन उससे पहले ही बीजेपी चाह रही कि इतना तोड़ दे ताकि फिर उठने के लायक न रहे, इसी वजह से उनकी गिरफ्तारी हुई है। और शिवसेना में अब उद्धव ठाकरे, इसके बाद उद्धव ठाकरे की भी बारे आ सकती है। जिस तरीके का हालांकि वो बयान तो दे रहे हैं, हालांकि पीछे हटते नहीं दिख रहे हैं, लेकिन उद्धव ठाकरे भी कब गिरफ्तार हो जाएंगे ये कोई भरोसा नहीं। ये फर्जी जो है ईडी का इस्तेमाल कर कर किसी तरीके से, तो इसे साफ जाहिर है कि शिवसेना को बर्बाद करने की कोशिश है। राहुल,
शिवसेना को बर्बाद करने की कोशिश है। आशिफ, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि शिंदे गुट के जो विधायक हैं वो भी नाराज हैं संजय राउत की गिरफ्तारी से, क्योंकि काफ़ी समय से हम देख रहे हैं कि शिंदे गुट के जो विधायक हैं वो खुलकर उद्धव ठाकरे का समर्थन कर रहे हैं। क्या लग रहा है कि जिस तरह से एकनाथ शिंदे को उद्धव ठाकरे ने खुली चुनौती दी है और जिस तरह से शिवसेना ये लगातार कह भी रही थी, भविष्यवाणियां भी की जा रही थी कि जल्दी सरकार गिर जाएगी एकनाथ शिंदे की, जिनमें शरद पवार ने भविष्यवाणी की, खुद संजय राउत ने, उद्धव ठाकरे ने भविष्यवाणी की, लग रहा है महाराष्ट्र में सरकार गिर जाएगी और ये जो एकनाथ शिंदे के साथ जो विधायक हैं, यही विधायक अगर वापसी कर लेते हैं तो जो पूरा पासा है वो उद्धव के पास आ जाएगा।
बिल्कुल राहुल, देखिए एकदम सही कह रहे हैं आप, इसमें कोई शक नहीं है। मैं यहाँ पे दो तीन बात रखना चाह रहा हूँ। एक तो शरद पवार ने खुलकर कहा था कि शरद पवार ने साफ शब्दों में कहा कि छः महीने के अंदर ये गिर जाएगा। देखिए दरअसल उन्होंने क्यों कहा, क्योंकि देखिए उनको पता है कि बीजेपी जो दरअसल रणनीति खेलना चाह रही थी, जिस तरीके से जो मुर्गा बनाया गया एकनाथ शिंदे को, वो जान रही हैं कि ज़्यादा दिन ये रणनीति उनकी नहीं चलने वाली है और इसीलिए वो जान रहे हैं कि एमएलए को धोखा कितना दिन आप देंगे, इसीलिए शरद पवार ने यह कहा कि छः महीने से पहले सरकार गिर जाएगा। चलिए ये विपक्ष का आरोप है, ये इल्ज़ाम है, उनका ये बयान है, चलिए उस पर यकीन नहीं करेंगे आप, कम से कम बीजेपी के नेताओं पे तो यकीन करेंगे, क्योंकि बीजेपी के अध्यक्ष जो है महाराष्ट्र में पाटिल साहब, उन्होंने खुद ही कहा कि भाई हमने दिल पे पत्थर रखकर उन्हें सीएम बनाया है। तो आप बताइए आपके अंदर से ही जो है धीरे धीरे बयान आने शुरू हो गए, तो इससे साफ जाहिर है कि उनकी सरकार ज़्यादा दिन नहीं चलेगी। एक बात। दूसरी बात जो आप कह रहे थे बिल्कुल सही कह रहे हैं कि इस वक्त एकनाथ शिंदे को लग रहा है कि मेरा सपना पूरा हो गया, हमने बाजी मार दी, हमने उद्धव सरकार को गिरा दिया, हमने संजय राउत को गिरा दिया। लेकिन याद रखिए बीजेपी ऐसी खिलाड़ी है कि उसके चक्रव्यूह से कोई निकल नहीं पाया है। तो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि इस वक्त उनकी सरकार कभी भी जा सकती है और इसीलिए तो अब तक मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हुआ है महाराष्ट्र में। देखिए, और वो किस बात को लेकर झगड़ा हो रहा है कि, कि मेरा मंत्री तो मेरा मंत्री, तेरा मंत्री तो मेरा मंत्री, इसीलिए वो दिल्ली भी आने वाले थे और दिल्ली का दौरा भी एकनाथ शिंदे ने कैंसिल कर दिया, इसीलिए क्योंकि अभी तक जो है गेम प्लान उन लोगों का एक जो कोऑर्डिनेट कोऑर्डिनेशन है वो सही नहीं चल रहा है, इसीलिए कि जितने चालीस विधायक वो चाह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा ये मौका मिला है तो मंत्री पद दे दिया जाए। अब देखना यही होगा कि क्या बीजेपी इस पर सहमत बनाएगी। और ये बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि कभी भी इसकी सरकार गिर सकती है, इस पर कोई भरोसा करना खुद में एक बेवकूफ़ी होगा।
खुद पर जो है बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि हम भरोसा एकनाथ शिंदे पर नहीं कर सकते, क्योंकि ढाई साल का यहाँ पर अभी हम देख रहे हैं कि वक्त बचा है और ढाई साल के बाद की जो बात कही जा रही है कि उस उस दौरान देवेंद्र फडणवीस दोबारा से अगर वो कहें कि उन्हें ही सीएम बनना है, हालांकि किसी तरह से देवेंद्र फडणवीस को डिप्टी सीएम तो बना दिया गया, लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एकनाथ शिंदे जो हैं वो अभी ढाई साल के लिए ही मुख्यमंत्री बने, तो क्या ढाई साल के बाद या उससे पहले फडणवीस और शिंदे में कुछ हो सकता है? अगर होता है तो बीजेपी को नुकसान होगा और कैसे इस सिचुएशन को संभालती नजर आएगी? और वाकई अगर देवेंद्र फडणवीस को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा तो क्या शिंदे की घर वापसी शिवसेना में होगी? आशिफ,
हाँ, ये एक बहुत अच्छा सवाल है और देखिए इसी सवाल को लेकर दरअसल जो है पूरा महाराष्ट्र की राजनीति में घमासान मचा हुआ है, क्योंकि एकनाथ शिंदे को पता ही नहीं है कि उसका पत्ता कट जाएगा और देवेंद्र फडणवीस सीएम बन जाएंगे और इसीलिए वो खूब खुश खुशी मना रहे हैं, मजे लूट रहे हैं। वो कह रहे थे कि एक भोपू आज जो है अंदर चला गया, एक भोपू बाहर है। आज आप भले इसका मजाक उड़ा रहे हैं, लेकिन कल उनकी सरकार, इसीलिए आप बिल्कुल अपने शुरुआत में कहा, उद्धव ठाकरे ने कहा कि आज मेरे तेरा वक्त है, कल मेरा वक्त आएगा। बिल्कुल आपने सही कहा है कि दरअसल बीजेपी की यही पॉलिसी है, यही उनका फॉर्मूला है कि एकनाथ शिंदे का जो है खेल खत्म किया जाएगा, क्योंकि उनको बीजेपी को एकनाथ शिंदे पे पूरा भरोसा नहीं है और नहीं होने की वजह से उन्हें सीएम बनाया है कि देखते हैं सीएम बना देंगे तो कम से कम इधर उधर इरिंग बिरिंग तो नहीं करेंगे। इसीलिए बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, आने वाले आगामी विधानसभा चुनाव तक अगर ये घीस तीर कर चलते हैं तो चलते हैं, अगर बीच में ये डलोल मलोल करते हैं तो फिर इनका साथ छोड़ दिया जाएगा, देवेंद्र फडणवीस ही सीएम बनेंगे। एक बात। दूसरी बात जो आपने कहा, अच्छा सवाल कि क्या वो फिर से शिवसेना में आएंगे, मुझे नहीं लगता कि उद्धव ठाकरे मानेंगे, क्योंकि जिस तरीके से आज बीजेपी ने जो बुरा हाल कर रखा है, जिस तरीके से अपने आप को अकेलापन उन्होंने महसूस किया, जिस तरह से बाला साहेब को लेकर उन्होंने आरोप लगाया, जिस तरीके से शिवसेना से उन्हें अलग करने की कोशिश की, वो वाकई में मुझे नहीं लगता कि उद्धव ठाकरे उन्हें माफ़ करेंगे। अब ये देखना होगा कि शिंदे खुद ही आएंगे, किस मुंह से आएंगे, क्योंकि वो न इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे, तो वाकई में उनके लिए चुनौतियाँ रहेंगी कि एकनाथ शिंदे फिर रास्ता क्या अपनाएंगे। अगर उद्धव ठाकरे माफ़ कर देंगे तो फिर वो अलग बात है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो माफ़ करेंगे, क्योंकि जो जख्म उन्होंने दिया है वो बहुत गहरा है राहुल, जो भुलाना मुश्किल है।
जो जख्म दिया है वो बहुत गहरा है और भुलाना मुश्किल है, क्योंकि हम लगातार देख रहे हैं कि शिवसेना में तो शिवसेना जो है वो लगातार सड़कों पर उतरी है, वो खुलेआम संजय राउत का समर्थन कर रही है और उनका ये भी कहना है कि भाई विपक्ष जो है वो कमज़ोर नहीं होगा। एक सवाल और मेरा आशिफ यहाँ पर आएगा कि हम विपक्षी पार्टियों को आज देख रहे हैं कि विपक्ष पर ही ईडी, एनसीबी, बुलडोजर हो रहा है। विपक्ष आज जो अलग-अलग थोड़ा-थोड़ा बटा हुआ, अगर ये विपक्ष एकजुट होता है कितनी मुश्किलें बढ़ेंगी मोदी सरकार की चुनावों से पहले?
एग्जैक्टली, वो आप बात कह रहे हैं जो बीजेपी के लिए सबसे बड़ी चुनौती है और यही वजह है कि विपक्ष इस वक्त अलग तो है, राष्ट्रपति चुनाव में देखा, लेकिन उसके बाद जैसे ममता बनर्जी का कॉल आया कि सोनिया गांधी से मिलेंगे और ईडी को लेकर इकट्ठा होंगे, बीजेपी की हवा निकल गया और बीजेपी को इसी बात का डर है और इसीलिए विपक्ष को वो अलग अलग तरीके से ईडी का डर दिखाकर जो है छापेमारी कर रही है, गिरफ्तारी कर रही है, ताकि बीजेपी जो विपक्ष जो है एकजुट ना हो। अगर विपक्ष एकजुट हो जाती है वाकई में, मतलब दिल से, और ग्राउंड पर काम करने लगेगी, तो ये बीजेपी के मंत्री जो सपने में जी रहे हैं ना, इनका चार दिन के अंदर हवा निकल जाएगा और हिसाब देना पड़ जाएगा। लेकिन अफसोस की बात है कि ये एकजुट नहीं हो पा रहा है और बीजेपी को हारना तय हो जाएगा अगर ये एक साथ हो जाते हैं तो।
विपक्ष अगर एक साथ हो जाएगा तो जाहिर सी बात है मोदी सरकार की मुश्किलें बढ़ जाएंगी, बीजेपी की मुश्किलें बढ़ जाएंगी। और क्या वाकई एकनाथ शिंदे या शिंदे सरकार गिरना तय है? और क्या उद्धव ठाकरे अब जिस तरह शिंदे के खिलाफ मोर्चा खोल रहे हैं या खोल चुके हैं, तो क्या शिंदे खुद शिवसेना के साथ आ जाएंगे या फिर उन्हें अपना पद से इस्तीफा देना पड़ेगा? आज के इस प्रोग्राम में इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।